नमस्कार साथियों, जिस तरह से SSC अपने मिशन पी काम कर रहे हैं जल्ली एग्जाम्स, रिजर्ल्स, नोटिफिकेशन्स, आंसर कीज, सब टाइम पे दे रहा हैं वैसे हम तीचर्स में भी थोड़ी सी करिसिटी रहती है कि एग्जाम की डेट पता चल जाए ताकि बच्चों को बता सकें बच्चों को एग्जाम की डेट पता चल जाती है तो वो अपना सिड्यूल बनाकि उसे साब से पढ़ाई गर लेते हैं नहीं पता चलता है तो एक मन में रहता है यार पता नहीं कभ एक्जाम होगा हलागे इन चीज़ों का उन स्टुडेंस पर कभी कोई फर्क नहीं पड़ता जिनकी तैयारी इच्छी है और मैं कहूंगा कि तैयारी पर फोकस करो RTI इतने सारे लोगों ने दायर कर दिया अभी ना तो कोई ओफिसियल नोटिफिकेशन है और ना ही RTI के किसी भी रिप्लाई में भोला गया है कि आपका दो मार्च को एक्जाम है अब यह लोग क्यों सोच रहे है जेही मेंस का एक्जाम है आपका फरवर इच हबड़िस के असपास तो वो उस टाइम खतम होगा उसके बाद में फिर C.H.S.L. की डेट भी देगे लेकिन C.H.S.L. से पहले आपका यह C.J.R.T. होगा यह कंफर्म है यह निस्चित है कि C.H.S.L. से पहले C.J.R.T. होगा क्योंकि अप्रेल में नहीं विकेंसी भी आजाएगी आपकी C.J.R. की वो कलेंडर में अल्लेडी दे रखी है तो यह तो कंफर्म है कि मार्च के पहले या दूसरे बीक में होगा आप यह मांगे चलो पांच से पंद्रा मार्च के बीच में C.J.R.T. का एक्जाम होने के चांसे और यह मैं अपने अनुमान पे कह रहा हूँ यह कोई ओफिसियल नोटिफिकेशन या RTI की रिप्लाई में RTI ने साफ रिप्लाई किया कि आप साइट को विजिट करते रहो इसके लिए वही पर आपको पता चले जाएगा तो यह C.J.R. ट. के एक्जामिनेशन डेट को लेकर RTI का रिप्लाई था C.J.S.L. के लिए भी बोल रखा है कि C.J.S.L. की डेट के लिए भी RTI लगा रखिए उसका रिप्लाई आते है भो भी आपको बताएंगे C.P.O. फिजिकल के लिए भी बता रखा है मेरा रिप्लाई ने आया उस लोगों के रिप्लाई आगया C.J.S.L. के लिए भी बताएंगे उसके बाद में यह बोल्ट में करेंगे तो आपको अपना रिप्लाई भी दिखा सकेंगे C.J.S.L. मैंने RTI दर डायर कर रखिए उसका भी रिप्लाई आएगा तो बताएंगे पढ़ते रहे हैं आपको 9 जे मैंने 33 सीरीज स्टार्ट किया फ्री यूटूब पर कम्प्लीट इंग्रिज ग्रैमर का कॉर्स रिवीजन कॉर्स है तो आप उसको जोइन कर सकते हो इसी चैनल पर रोज रात को 9 जे Thank you, चैट मेंदे